मशकार बच्चो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पे और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इंग्लिस इस्पोकेन सिखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो अपने उन दोस्तों क जो class है वो मैं दो दिन में end करूंगा तो आज जो हम लोग है वो जो regular sentence मनाते है वो translate करना सीखेंगे और कल कुछ difficult sentence तो इसका definition क्या होता है कि जिस वाक्य के अंत में चुका था चुकी थी चुकेते हो उसे past perfect tense कहते हैं और इसमें subject plus had plus भर्व 3 का use होता है याद रखिएगा कि अगर आप भर्व 3 नहीं जान रहे हैं तो आपको साइद ये tense बनाने में थोड़ी दिक्कत आ सकती है तो चलिए हम लोग translate करने के लिए सबसे पहले कुछ sentence ले लेते हैं जैसे कि वह कपड़ा धो चुका था same उसी तरीके का sentence है बच्चो जिस तरीके से चुका है था लेकिन वहाँ पे थोड़ा सा difficult था कि helping verb के रूप में have use होता था और यहाँ पे helping verb के रूप में had use होगा और had सभी subject के साथ use होगा इसलिए थोड़ा easy और मज़ेदार भी हो जाएगा तो मैं फिर से sentence एक बार repeat करता हूं वह कपड़ा धो चुका था तो वह का he होगा he के साथ had लगेगा और धोना का was तो was के साथ ed लग जाएगा he had washed cloth तो उसके बाद एक और sentence ले लेता हूं कि मैं किताब पढ़ चुका था तो I had read book ठीक है अब चलिए एक sentence का हम लोग 6 बनाते हैं वह कपड़ा धो चुका था he had washed cloth व कपड़ा नहीं धो चुका था he had not washed cloth क्या वह कपड़ा धो चुका था had he not washed cloth वह कपला कैसे धो चुका था How had he washed clothes वह कपला कैसे नहीं धो चुका था How had he not washed clothes तो इसी तरीके से आप लोग को अगर past perfect tense समझ ना आए तो आप इस वीडियो को repeat करके देखिएगा आपको एकदम समझ आ जाएगा और मैं छोटी छोटी वीडियो इसलिए बना रहा था आपको पढ़ने में इंट्रेस्ट लगे और boring ना हो जाए कोई भी subject इसलिए छोटे topics पे मैं तेयार कर रहा था कि 2-3 मिनट का इसके बाद जो वीडियो अपलोड होगी वो past perfect tense के details पे होगी अभी के लिए बाई बाई